1912 में जर्मन मनोवैज्ञानिक विलियम स्टर्न ने बुद्धि लब्धि के संप्रत्यय को विकसित किया था। साथियों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्व Psychology का मोस्ट वीवीआई Subjective Questions का सेट थर्ड वीडियो। फ्रेंड्स, मैं आपको हर एक सेट में Psychology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करवा रहा हूं, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। शुरू करेंगे अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभिवृत्ति क्या है, यानी what is aptitude. What is aptitude, ठीक है। और मैंने आपको मनोवृत्ति के बारे में बताया है what is attitude, and यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ what is aptitude. तो समझिएगा अच्छे से। कहता क्या है कि अभिवृत्ति से तात्पर्य कौशलों को अभिग्रहण करने की अंतःशक्ति से होता है। परीक्षण, प्रशिक्षण तथा उचित वातावरण मिलने पर इस प्रकार की अंतःशक्ति प्रायः मजबूत होकर व्यक्ति को उच्च सफल, उच्च सफलता दिलाती है, ठीक है। तो अन-, इसको समझिए आप एक सिंपल वे में। मैंने आपको सिंपल वे में डिफिनीशन भी कराया हुआ है, लेकिन फिर से मैं आपको समझा रहा हूं ताकि आप एग्जामिनेशन में अच्छा कर सकें। देखिए, अभिवृत्ति का मतलब होता है, और हाँ, इस बात का काफ़ी ज़्यादा आप ख्याल रखिएगा कि जो डिफिनीशन टाइप क्वेश्चंस होंगे वही क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं टू मार्क्स में। तो डिफिनीशन टाइप क्वेश्चंस को आप लोग ध्यानपूर्वक अच्छे से देख लीजिएगा। या हालांकि मैं इस वीडियो में अभिवृत्ति के बारे में बता रहा हूँ, लेकिन आपको आपके नज़र में जितने भी डिफिनीशन टाइप क्वेश्चंस होंगे उसे एक बार ज़रूर से ज़रूर आप लोग ध्यान में रख लेंगे, उसे आप लोग एक बार ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो कहता है देखिए अभिवृत्ति के बारे में कि सामाजिक प्रभाव के कारण लोक व्यक्ति के बारे में तथा जीवन से जुड़े विभिन्न विषयों के बारे में एक दृष्टिकोण जो होता है विकसित करता है। मतलब एक तरह का अभिवृत्ति क्या होता है, एक दृष्टिकोण को विकसित करता है अपने जैसे अपने जितने हैं जीवन से जुड़े बातों में और लोक शक्ति जितने भी लोग हैं उनके बारे में। तो ये आप लोगों को समझना है कि अभिवृत्ति का मतलब यही होता है। और व्यवहारात्मक प्रकृति भी क्या होती है, प्रवृत्ति के रूप में भी विद्यमान रहती है आपकी अभिवृत्ति, तो इसी को अभिवृत्ति कहते हैं, समझिएगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि अभिवृत्ति के तीन घटक, जैसे आपको मैंने बताया था भावात्मक घटक हो गया, संज्ञानात्मक घटक, व्यवहारात्मक घटक, तो इंपॉर्टेंट रहेगा ये सब। हाँ, ये भी याद रखिएगा कि अभिवृत्ति की क्या विशेषताएं हैं, तो ये कर्षण शक्ति, चरम सीमा, सरलता तथा जटिलता तथा केंद्रितता के लिए ये सब इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चंस को जरूर से जरूर आप लोग देखिएगा, क्वेश्चंस को जरूर से जरूर टच कीजिएगा, कौन सा क्वेश्चंस आपके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये तो मैं भी नहीं कर सकता हूँ, बट इतना जरूर कर सकता हूँ कि जितने भी क्वेश्चंस इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ सब सिलेक्टेड है, बोर्ड मॉड्यूल है और पूछे जाने की संभावना हंड्रेड परसेंट बनती है, हंड्रेड परसेंट संभावना बनती है। I am not a god, मैं भी कोई भगवान नहीं हूँ कि मैं मतलब क्वेश्चंस को देख ले रहा हूँ यहीं से आंख मूंद कर, केवल क्या करता हूँ गेस करता हूँ और उम्मीद रहेगा जहाँ तक कि उम्मीद है क्वेश्चंस लड़ेगा ही लड़ेगा। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत होकर देखिए, क्वेश्चंस आपके मैच करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है बुद्धि का अर्थ बताइए। तो देखिए give the meaning of intelligence, मैंने आपको बता रखा है कि बुद्धि क्या होता है, बुद्धि के बारे में बहुत सी जानकारी भी मैंने आपको प्रीवियस वाले सेट वन वाले वीडियोज में दिया था, तो आप लोग वहां से कर सकते हैं। सिंपल सा मैंने डिफिनेशन आपको बताया था कि अपने परिवेश को समझने की क्षमता से, विवेकपूर्ण चिंतन करने से और जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए उपलब्ध संसाधनों को प्रभावी ढंग से उपयोग करना ही क्या कहलाता है, तो बुद्धि कहलाता है। आपको मैंने अल्फ्रेड बीने के बारे में बताया था कि अल्फ्रेड बीने जो थे वो बुद्धि के बुद्धि के शोध कार्य करने वाले पहले मनोवैज्ञानिकों में से एक थे और उन्होंने बुद्धि के बारे में बताया था कि अच्छा निर्णय लेने की योग्यता और मतलब परिभाषित किया था। और वेस्लर के बारे में बताया था, वेस्लर ने यही बोला था जो मैंने अभी आपको बोला। वेस्लर क्या बोले थे कि व्यक्ति जो होता है सविवेक चिंतन करता है, स्वउद्देश्य व्यवहार करता है, अपने पर्यावरण को प्रभावी ढंग से निपटने में क्या होता है, एबल होता है, समर्थ होता है। तो ध्यान रखिएगा, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है, अब देखिए ये भी क्वेश्चन बोर्ड मॉड्यूल है, बिल्कुल बोर्ड मॉड्यूल है, मैंने कराया भी है। टाइप ए व्यक्तित्व की विशेषताओं का वर्णन करें। मैंने आपको टाइप ए के बारे में बताया था दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि क्या होता है इसमें, मतलब उच्च स्तरीय अभिप्रेरणा होती है, जैसे धैर्य की कमी हो जाता है, समय की कमी होता है, अनुभव का अनुभव, समय की कमी का अनुभव करता है, उतावलापन होता है, कार्य के बोझ से लदे होने की, तो ये सब मैं बताए हुए हूँ, तो फिर से मैं <laughs> बता ही रहा हूँ, थोड़ा समझते चलिएगा। देखिए कहता क्या है कि फ्रीडमैन तथा रोसेनमैन द्वारा टाइप ए व्यक्तित्व की पहचान की गई। टाइप ए व्यक्तित्व की प्रमुख विशेषताओं में विद्वेष, प्रतियोगिता का अटूट प्रयास, समय की अति आवश्यकता, उच्च अभिप्रेरणा, धैर्य की कमी, हमेशा काम से दबे होने के अनुभव आदि होता है। टाइप ए टाइप बी याद रखिएगा, टाइप सी भी याद रखिएगा, कैंसर उसका एग्जाम्पल है टाइप सी का। देखिए फोर नंबर है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट साथियों, प्रतिबल के संप्रत्यय की व्याख्या करें। प्रतिबल के संप्रत्यय की व्याख्या करें यानी स्ट्रेस। तो आप स्ट्रेस से क्या समझते हो? स्ट्रेस का मतलब क्या होता है? एक तरह से समझिए कि दबाव ही ना है, स्ट्रेस है, या दबाव तो नहीं है, मतलब एक तरह से स्ट्रेस मतलब टेंशन आप कह सकते हैं। तो किसी उद्दीपक घटना यानी स्टिम्युलस, आपने क्लास टेंथ में क्या होगा, बायोलॉजी में पढ़ा होगा कंट्रोल कोऑर्डिनेशन नाम का चैप्टर, स्टिमुली और स्टिम्युलस, ठीक है। तो आप वहाँ पे पढ़े होंगे, जैसे हम लोग चाय को अगर टच करते हैं जिस तरह से, तो हमें क्या लगता है, हमारा माइंड कहता है कि नहीं चाय क्या है, तो बहुत ज़्यादा हॉट है, गर्म है, ठीक है, कहता है ना, माइंड कहता है, हाथ को ये महसूस होता है, फील हो जाता है कि नहीं चाय भाई जो है वो गर्म है। तो यही बात यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे स्ट्रेस का मतलब होता है कि हमारा जो शरीर होता है वो हमारे दैहिक अनुक्रिया, मतलब हमारे देह की जो एक्टिविटी होती है उसे समझ लेता है, रिस्पॉन्स कर लेता है, और उसे क्या कहते हैं, प्रतिबल, यानी रिस्पॉन्स कर लेता है, तो उसे ही प्रतिबल, प्रतिबल कहते हैं, ठीक है। प्रतिबल करना मतलब हमारी दैहिक अनुक्रियाओं को क्या करना, एक तरह से महसूस करना, फील करना, रिस्पॉन्स भी दे देना। जैसे आप चाय को अगर टच करते हो, सिंपल सा एग्जाम्पल पे आप डिफिनीशन को समझने के लिए एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अगर आप मतलब गर्म लोहा है, ठीक ना, गर्म लोहा है, पूरा आग लिखा एकदम लाल लाल लग रहा है, और उसको हम टच करेंगे, मतलब उसको टच करेंगे ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो होगा वो यहाँ पे स्ट्रेस की मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, स्ट्रेस का एग्जांपल, जैसे मतलब स्ट्रेस समझिएगा कि दैहिक अनुक्रिया, उसके शारीरिक अनुक्रिया को ही स्ट्रेस कहते हैं। मतलब शारीरिक अनुक्रिया हो गया, जैसे हमारे संतुलन, व्यक्ति का संतुलन शरीर का न बन पाना, ये सब स्ट्रेस का एग्जाम्पल होता है। सिंपल सा टर्म्स में कहिए ना कि उसमें एबिलिटी, क्षमता कम हो जाता है, मतलब कहने का जो व्यक्ति के संतुलन को क्षुब्ध करता है तथा व्यक्ति के समायोजी क्षमता से बाहर होता है, उसे हम लोग कहते हैं स्ट्रेस। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है।
देखिए, चिंता मनोविकृतियों की विशेषताओं का वर्णन करना है। कहता है कि चिंता मनोविकृति यानी define the future of anxiety disorders. तो चिंता मनोविकृति से तात्पर्य एक ऐसी अवस्था से होता है जिसमें रोगी को अवास्तविक चिंता, मतलब जिसका कोई डर भी नहीं है फिर भी चिंता कर रहा है। फोबिया जी, फोबिया मैंने बताया था ना, फोबिया, डर एवं आशंकाएं इतनी तीव्र होती है कि उनसे उनका दिन प्रतिदिन समायोजन एवं व्यावसायिक समायोजन काफ़ी प्रभावित हो जाता है। इस श्रेणी की मनोविकृतियों में दुर्भीति यानी फोबिया एवं मनोग्रस्ति बाह्यता मनोविकृति प्रमुख है। फोबिया मैंने आपको बताया भी था, तो आप एनएक्सिटी डिसऑर्डर में आपने एक पढ़ा भी था कि खाने की बीमारी रहती है, मोटा होने का डर रहता है, फिर भी क्या करता है वो खाते जाता है, खाते जाता है। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा की विशेषताओं का वर्णन करना है, यानी कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के बारे में। मैं तो ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करा पा रहा हूँ क्योंकि कल ही आपका एग्जामिनेशन है, तो थोड़ा सा तो आपको शॉर्ट वे में ही केवल क्वेश्चंस को टच कर लेना है इतना कि हाँ भाई जो अगर इस टर्म्स का क्वेश्चंस आ जाए तो हम कुछ भी लिख दें अपने दिमाग से, ठीक है, कुछ भी लिख दें। ऐसे तो आप लोग पूरे से पूरे ईयर क्वेश्चन बैंक को पढ़ते ही रहे हैं, तो अगर आपने क्वेश्चन बैंक को पढ़ लिया है ना तो आपका फुल्ली का फुल्ली मैं कर रहा हूँ कि आप हंड्रेड में हंड्रेड करके आएंगे। और यार डिफिनीशन टाइप क्वेश्चन को कर लिए हैं तो आप हंड्रेड में हंड्रेड करके आने वाले हैं। सत्तर ही करना है ना, तीस का तो आपका प्रैक्टिकल ही है। तो देखिए, कहता है कि संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा एक ऐसी चिकित्सा प्रणाली है जिसमें चिकित्सक रोगी के अप अनुकूली व्यवहार यानी कहता है मालाडेप्टिव बिहेवियर को हटाने के लिए संज्ञानात्मक चिकित्सा का उपयोग तो करता है, लेकिन वह व्यवहार परक विधियों का उप-, भी उपयोग करता है। इस चिकित्सा का उद्देश्य होता है कि रोगी गलत विश्वास और चिंतन का त्याग करके उसकी जगह पर उपयुक्त चिंतन और विश्वास विकसित करे के समायोजी व्यवहार करने में सफल हो। मतलब कि संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा के बारे में आप समझ चुके होंगे, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा, ठीक है। संज्ञानात्मक अभिवृत्ति भी आता है ना, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा के बारे में समझिएगा, क्लियर रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है एस्कीमा से आप क्या समझते हो? जी बिल्कुल, एस्कीमा से मैं क्या समझता हूँ तो देखिए एस्कीमा क्या होता है दोस्तों, एस्कीमा एक प्रकार का मानसिक संरचना होती है जो वातावरण की वस्तुओं के बारे में सूचनाओं को संचालित करने के लिए फ्रेमवर्क, नियम एवं निर्देश आदि प्रदान करती है। और देखिए पीडीएफ देने में कभी लेट हो जाता है तो आप लोग क्या कीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और उसको पढ़ लीजिएगा, पीडीएफ का वेट क्यों करते हैं। निर्देश आदि प्रदान करती है। इससे कम समय में ही व्यक्ति सूचनाओं को संसाधित कर लेता है, यह स्मृति में संचित होती है। तो स्कीमा एक मानसिक क्या है, संरचना होती है जो वातावरण की वस्तुओं के बारे में सूचनाओं को संचालित करने के लिए फ्रेमवर्क आदि प्रदान करती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बैंड वैगन प्रभाव से आप क्या समझते हैं? तो बैंड वैगन प्रभाव क्या होता है जो दोस्तों, मतलब कि एक निर्णय लेते हैं और उसका जो ग्रुप होता है ना वो सब सपोर्ट कर देता है, उसको कहते हैं बैंड वैगन प्रभाव। जैसे कहें कि अब पार्टी मनाना है तो सब बोला कि हाँ भाई मनाना है, तो उसको कहेंगे बैंड वैगन। जैसे जब वो व्यक्ति यह पाता है कि उसके द्वारा लिए गए निर्णय को समूह के अन्य सदस्यों द्वारा भी वैध ठहराते हुए उसका समर्थन किया जा रहा है, तो इसे इस प्रकार इस प्रभाव के बैंड वैगन प्रभाव कहा जाता है। बैंड बैंड वैगन प्रभाव समझ चुके होंगे आप, क्या कहलाता है बैंड वैगन प्रभाव से आप क्या समझते हैं।
तो कहता है कि जब व्यक्ति यह पाता है कि उसके द्वारा लिए गए निर्णय को समूह के अन्य सदस्यों द्वारा भी वैध ठहराया जा रहा है या उसका समर्थन किया जा रहा है तो उसे हम बैंड वैगन प्रभाव कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा कि आज्ञा पालन को परिभाषित करें। आज्ञा पालन से आप क्या समझते हैं? ओबीडियंस। तो सिंपल सा बात है जी, आज्ञा का पालन कब कीजिएगा? जब मैं आपको होमवर्क दूंगा तभी ना आप होमवर्क को कीजिएगा। जब मैं नहीं कुछ काम आपको दूंगा तो आप आज्ञा का पालन कैसे कीजिएगा? तो यहाँ पे आप लोग समझिएगा कि दो लोग तो जरूर से जरूर रहेंगे। कौन? तो एक आज्ञा देने वाला और एक आज्ञा का पालन करने वाला। तो यहाँ पे कहता है आज्ञा पालन सामाजिक प्रभाव उत्पन्न करने का सबसे सीधा तरीका है, सबसे सिंपल तरीका है। इस प्रविधि में एक व्यक्ति प्रायः अधिकारी होता है और दूसरे व्यक्ति को आदेश देता है और वह व्यक्ति क्या होता है, उसके आदेश को पूरा करता है। तो एक पदाधिकारी अपने किरानी को आदेश देते हैं, उसका पालन सामान्यतः किरानी को करना पड़ता है। मतलब कहता है कि जैसे हम किसी को आदेश दिए और वो हमारे आदेश को पालन कर लिया तो उसे को कहते हैं आज्ञा पालन। तो ध्यान दीजिएगा, आज्ञा पालन को आप अपने सिंपल से अपने भा-, अपनी भाषा में भी लिख सकते हो। अपनी भाषा में लिखिएगा तो और अच्छा मार्क्स मिलेगा, because teacher जो होंगे ना उनको हंड्रेड में हंड्रेड समझ आएगा, तो टीचर भी एक्साइटमेंट, टीचर भी सोचेंगे नहीं बच्चा का वो तो नॉलेज है, बच्चा तो जानता है, अच्छी अच्छी खासी जानकारी इसके पास है, तो वो भी आपको नंबर भी, मार्क्स भी आपको अच्छे खासे मिल जाएंगे। अब देखिए कुंठा आक्रामकता परिकल्पना क्या है। तो कुंठा का मतलब आप लोग समझ ही चुके हैं, आक्रामकता का मतलब समझते ही हैं, तो इसी बात को मिलाकर लिख देना है। और ये बात ध्यान दीजिएगा कि जो होती है ना कुंठा आक्रामकता, तो इसमें आक्रामक जो होता है वो आक्रामक व्यवहार होता है, वो कुंठा से उत्पन्न होता है, लेकिन जो होता है कि कुंठाओं से आक्रामकता उत्पन्न नहीं होती। यही बात को इसमें समझाया जाता है कुंठा आक्रामकता में। समझिएगा क्या कहता है, what is frustration aggression hypothesis. तो कहता है कुंठा आक्रामकता परिकल्पना बतलाता है कि सभी आक्रामक व्यवहार कुंठा फ्रस्ट्रेशन से उत्पन्न होते हैं, परंतु सभी तरह के कुंठाओं से आक्रामकता उत्पन्न नहीं होती है, केवल तीव्र एवं अनुचित यानी अनजस्टिफाइड कुंठा से ही आक्रामकता उत्पन्न होती है। यानी कहने का मतलब हुआ सिंपल वर्ड में कि जो कुंठा होता है वो मतलब सभी आक्रामक व्यवहार कुंठा से उत्पन्न होते हैं, लेकिन जो सभी जो कुंठा होते हैं, सभी जो कुंठा होते हैं वो आक्रामक आ, कुंठा से ही आक्रामकता उत्पन्न होती है। मतलब यहाँ पर समझिएगा, कहता परंतु सभी तरह के कुंठाओं से आक्रामकता उत्पन्न नहीं होती है। मतलब साथियों कि जो होता है क्या कि जो आपके कुंठा से क्या होते हैं, आक्रामक व्यवहार से कुंठा उत्पन्न होते हैं, परंतु सभी तरह के कुंठाओं से आक्रामक व्यवहार उत्पन्न नहीं होता है। तो इसी को कहा जाता है फ्रस्ट्रेशन एग्रीएशन हाइपोथेसिस। तो कुंठा आक्रामकता परिकल्पना से आप क्या समझते हैं, याद रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि आपने फर्स्ट और सेकंड सेट को देख लिया होगा, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए जुड़ेंगे हम लोग रात में महाभारत की क्लासेस में, वो बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसमें हम सारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे, वो भी बिना आंसर के साथ, केवल क्वेश्चंस के साथ। ठीक है, तो take care all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ध्यान रखिएगा सभी लोग।